नमस्कार, न्यूज नेशन देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं मोनित चहल। ipl 2024 का आगाज 22 मार्च से होने वाला है और इस बार फिर से 10 टीमें आपस में आपको बैटल करती नजर आएंगी। 10 टीमों के बीच घमासान होगा। ट्रॉफी एक है, टीमें 10 हैं, लेकिन आईपीएल स्टार्ट होने से पहले SRH sunrisers hyderabad के लिए एक बुरी खबर सामने आई है और उनके स्टार ऑलराउंडर wanindu hasaranga पर आईसीसी ने बैन लगा दिया है। और वो क्यों बैन लगाया है वो भी हम आपको बताएंगे। लेकिन wanindu hasaranga एक ऐसे प्लेयर जो पिछले सीजन आरसीबी के लिए खेले थे, लेकिन इस बार SRH ने उनको अपनी टीम में शामिल किया था। लेकिन अभी जो हाल ही में, अ, बांग्लादेश वर्सेस श्रीलंका की जो वनडे सीरीज हुई थी, उस दौरान आखिरी वनडे मैच में उन पर बैन लगा दिया गया है और जो 2 टेस्ट मैचों की सीरीज होनी थी वहां, अ, अब वो नहीं खेल पाएंगे। wanindu hasaranga, आपको याद होगा, साल 2023 के अगस्त के महीने में उन्होंने टेस्ट से रिटायरमेंट लिया था, लेकिन अब उन्होंने टेस्ट से यू टर्न लिया है और लेकिन यू टर्न जरूर लिया, लेकिन टेस्ट में अब कमबैक नहीं हो पाएगा wanindu hasaranga का, क्योंकि आईसीसी ने उन पर बैन लगा दिया है। और अब क्या वो आईपीएल में खेल पाएंगे SRH के लिए, ये भी एक बड़ा सवाल रहेगा। लेकिन उन पर बैन क्यों लगाया है वो भी हम आपको बताते हैं। बांग्लादेश के खिलाफ हाल ही में खत्म हुई सीरीज के आखिरी वनडे के दौरान wanindu hasaranga को आईसीसी आचार संहिता के अनुच्छेद 2.8 का उल्लंघन करने का आरोप लगा है। यह घटना पारी के 37वें ओवर की है, जब wanindu hasaranga ने umpire से उनकी टोपी छीन ली और मैच के दौरान अंपायरिंग का मजाक उड़ाने लगे। इस हरकत के बाद उनकी 50% मैच फीस काट ली गई और उन्हें 3 डिमेरिट पॉइंट मिले। कुल 24 महीने के समय में उनके कुल 8 डिमेरिट पॉइंट हो गए हैं। आईसीसी ने wanindu hasaranga को बांग्लादेश के खिलाफ 2 टेस्ट मैचों की सीरीज के लिए सस्पेंड कर दिया है। यानी कि wanindu hasaranga को umpire के साथ पंगा लेना भारी पड़ गया है और जिसकी वजह से अब 2 टेस्ट मैच वो नहीं खेल पाएंगे। wanindu hasaranga का अगर आप करियर देखेंगे तो अब तक उन्होंने 4 टेस्ट मैच खेले हैं, 100 की एवरेज से उन्होंने सिर्फ 4 विकेट ही चटकाए हैं। लेकिन अब ऐसे में अब आईपीएल के, अ, जब ये टेस्ट सीरीज स्टार्ट होने वाली थी, क्योंकि ये भी तकरीबन 22-23 मार्च से स्टार्ट होगी, अ, श्रीलंका वर्सेस बांग्लादेश की टेस्ट सीरीज, अगर वहां वो खेलते तो हो सकता था कि पहले 2 या 3, अ, आईपीएल के मैचेस वो मिस कर सकते थे। लेकिन अब, अ, wanindu hasaranga हो सकता है कि सारा पूरा का पूरा आईपीएल सीजन वो खेलें, लेकिन अब वो, अ, दिक्कत ये है कि जब वो बैन किए गए हैं और ये जो हरकत उनकी सामने आई है उसके बाद उन पर अब 2 टेस्ट मैचों का बैन लगा दिया गया है। अगर आप आईपीएल की बात करोगे तो sunrisers hyderabad को जो पहला मैच खेलना वो 23 मार्च को खेलना, वो केकेआर के साथ खेलना है और उसके बाद जो दूसरा मैच है उनका वो 27 मार्च को होगा, वो मुंबई इंडियंस के साथ होगा। क्योंकि अभी तक 2 ही हफ्तों का ये शेड्यूल जारी किया गया है आईपीएल की, आईपीएल के जो मैचेस का, सिर्फ 21 मैचों का है। उसके बाद पता चलेगा कि अगले मैच होने वाले मैच कहाँ होंगे, दुबई में होंगे या कहाँ पर होंगे। अभी शेड्यूल फिलहाल आया नहीं है। लेकिन wanindu hasaranga को लेकर फिर से हम आपको बता रहे हैं कि आईसीसी ने 2 टेस्ट मैचों का उन पर बैन लगा दिया गया है। wanindu hasaranga को पिछले सीजन आपने आरसीबी की तरफ से खेलते हुए देखा होगा, लेकिन इस बार वो SRH की तरफ से खेलेंगे। तकरीबन 1.5 करोड़ रुपए लगाकर SRH ने अपनी टीम में शामिल किया है। लेकिन स्टार ऑलराउंडर पर अब सवाल यह है कि क्या वो पूरा आईपीएल सीजन खेल पाएंगे या नहीं। इस वीडियो को लेकर आपकी क्या राय है, प्लीज आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और अभी तक अगर आपने News Nation Sports को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द कर लीजिए। धन्यवाद।